नई दिल्ली, भारत ने आज नियंत्रण रेखा के पार आतंकी शिविरों पर हवाई हमले किए, जिसमें जैश ए मोहम्मद के सबसे बड़े शिविरों में से एक और लगभग 300 आतंकवादी मारे गए। सूत्रों ने एनडीटीवी को बताया, 12 मिराज 2000 विमानों द्वारा 1000 किलो के बम गिराए जाने से पूर्व सुबह की हड़ताल की गई थी। सरकार ने कहा कि यह एक गैर सैन्य पूर्व खाली हड़ताल थी क्योंकि खुफिया जानकारी थी कि पाकिस्तान स्थित आतंकवादी समूह भारत में और अधिक हमले करने की योजना बना रहा है। जैश ने जम्मू कश्मीर के पुलवामा में 14 फरवरी को हुए आतंकी हमले की ज़िम्मेदारी ली है, जिसमें केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के 40 जवान शहीद हो गए। महासचिव का बयान। 14 फरवरी 2019 को पाक आधारित आतंकवादी संगठन मिश्रा द्वारा आत्मघाती आतंकी हमला किया गया। ई मोहम्मद सीआरपीएफ के 40 बहादुर जवानों की शहादत का कारण जेम पिछले दो दशकों से पाकिस्तान में सक्रिय है और बहावलपुर में अपने मुख्यालय के साथ मसूद अजहर के नेतृत्व में है। यह संगठन, जो संयुक्त राष्ट्र द्वारा अभियुक्त है, दिसंबर में भारतीय संसद सहित आतंकवादी हमलों की एक श्रृंखला के लिए जिम्मेदार रहा है। 2001 और जनवरी 2016 में पठानकोट एयरबेस पाकिस्तान और पीओजेके में प्रशिक्षण शिविरों के स्थान के बारे में जानकारी समय समय पर पाकिस्तान को प्रदान की गई है। पाकिस्तान हालाँकि उनके अस्तित्व से इनकार करता है। सैकड़ों जिहादियों को प्रशिक्षित करने में सक्षम ऐसी विशाल प्रशिक्षण सुविधाओं का अस्तित्व पाकिस्तान के अधिकारियों के ज्ञान के बिना काम नहीं कर सकता था। भारत बार बार पाकिस्तान से जिहादियों को पाकिस्तान के अंदर प्रशिक्षित और सशस्त्र होने से बचाने के लिए जेएम के खिलाफ कार्रवाई करने का आग्रह कर रहा है। पाकिस्तान ने अपनी धरती पर आतंकवाद के बुनियादी ढांचे को खत्म करने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया है। अविश्वसनीय खुफिया जानकारी मिली थी कि जेएमएम देश के विभिन्न हिस्सों में एक और आत्मघाती आतंकी हमले की कोशिश कर रहा था और फिदायीन जिहादियों को इसके लिए प्रशिक्षित किया जा रहा था। आसन्न खतरे के सामने एक पूर्वव्यापी हड़ताल पूरी तरह से आवश्यक हो गई। आज के शुरुआती घंटों में एक खुफिया नेतृत्व वाले ऑपरेशन के तहत भारत ने बालाकोट में जेम का सबसे बड़ा प्रशिक्षण शिविर मारा। इस ऑपरेशन में।
बहुत बड़ी संख्या में जेएम आतंकवादियों, प्रशिक्षकों, वरिष्ठ कमांडरों और जिहादियों के समूहों को, जिन्हें फिदायीन कार्रवाई के लिए प्रशिक्षित किया जा रहा था, समाप्त कर दिया गया। बालाकोट में यह सुविधा जेएमएम के प्रमुख मसूद अजहर के बहनोई मौलाना यूसुफ अजहर उर्फ उस्ताद घोरी के नेतृत्व में थी। भारत सरकार आतंकवाद के खतरे से लड़ने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाने के लिए दृढ़ और संकल्पबद्ध है, इसलिए इस गैर सैन्य पूर्वव्यापी कार्रवाई को विशेष रूप से जैम शिविर में लक्षित किया गया था। नागरिक हताहतों से बचने की हमारी इच्छा से लक्ष्य का चयन भी वातानुकूलित था। यह सुविधा किसी भी नागरिक उपस्थिति से दूर एक पहाड़ी पर घने जंगल में स्थित है। चूँकि कुछ समय पहले ही हड़ताल हुई है, इसलिए हमें और अधिक विवरणों की प्रतीक्षा है। पाकिस्तान सरकार ने जनवरी 2004 में इस बात की प्रतिबद्धता जताई थी कि भारत के खिलाफ आतंकवाद के लिए अपनी मिट्टी या क्षेत्र को उसके नियंत्रण में न आने दिया जाए। हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान अपनी सार्वजनिक प्रतिबद्धता पर कायम है और सभी जेएम और अन्य शिविरों को खत्म करने के लिए कार्रवाई करता है और कार्रवाई के लिए आतंकवादियों को जिम्मेदार ठहराता है।